चलिए जानते हैं आज देश और दुनिया की सिलेक्टेड काम की और महत्वपूर्ण 25 बड़ी खबरों को सिर्फ 10 मिनट में। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। राहुल गांधी का संसद में 90 मिनट का भाषण, हिंदू अग्निवीर समेत 20 मुद्दों पर बोले। प्रधानमंत्री मोदी के अलावा 5 मंत्रियों ने खड़े होकर टोका। जी हां दोस्तों, संसद सत्र के छठे दिन नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी और भाजपा को 20 से ज्यादा मुद्दों पर घेरा। उन्होंने हिंदू, अग्निवीर, किसान, मणिपुर, नीट, बेरोजगारी, नोटबंदी, जीएसटी, एमएसपी, हिंसा, भय, धर्म, अयोध्या, गुजरात, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, अडानी, अंबानी, प्रधानमंत्री और स्पीकर की चर्चा की। उन्होंने नब्बे मिनट के भाषण की शुरुआत संविधान की कॉपी दिखाकर की। भाषण के दौरान सत्ता पक्ष और विपक्ष में जमकर तू तू मैं मैं हुई। राहुल ने अग्निवीर, प्रधानमंत्री मोदी के परमात्मा के डायरेक्ट कनेक्शन और किसानों के एमएसपी कानून की बात कही। इस पर प्रधानमंत्री दो बार, अमित शाह, राजनाथ तीन तीन बार, शिवराज चौहान और भूपेंद्र यादव ने एक एक बार खड़े होकर टोका। दोस्तों, राहुल गांधी ने कहा, हिंदू डर नहीं फैला सकता, बीजेपी डर फैला रही है। अयोध्या से शुरू करता हूं। राहुल के इतना कहने पर अमित शाह खड़े हुए, कहा नियम इन पर लागू नहीं होता क्या? यह पूरी बीजेपी पूरी बीजेपी को हिंसा फैलाने वाला बता रहे हैं। वहीं दोस्तों, राहुल गांधी ने कहा कि पूरा देश जानता है कि अग्निवीर योजना सेना की स्कीम है, सेना जानती है कि ये किसकी स्कीम है, यह प्रधानमंत्री का ब्रेन चाइल्ड है। राजनाथ सिंह ने आपत्ति जताई, कहा कि यह गलत बयानबाजी कर रहे हैं। राहुल के बयान को एक्सपंज करने की मांग की। तब राहुल बोले, इनको अच्छी लगती है रखिए, हमारी सरकार आएगी हम हटा देंगे, अग्निवीर जवानों के खिलाफ सेना के खिलाफ है। इस पर राजनाथ सिंह ने उन्हें टोका। इसके बाद अमित शाह ने भी टोका। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। आईसीसी ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की टीम ऑफ द टूर्नामेंट चुनी, रोहित पांड्या और बुमराह समेत भारत के छह खिलाड़ी शामिल, कोहली को नहीं मिली जगह। जी हां दोस्तों, आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 के लिए टीम ऑफ द टूर्नामेंट की घोषणा कर दी गई है। टाइटल जीतने वाली भारतीय टीम के छह खिलाड़ियों को इस टीम में आईसीसी ने जगह दी है। स्टार बैटर विराट कोहली को इस टीम में जगह नहीं मिली है। वहीं रनरअप रही साउथ अफ्रीका टीम साउथ अफ्रीका की टीम का कोई भी खिलाड़ी इसमें शामिल नहीं है। एनरिक नॉर्किया को बारहवां प्लेयर चुना गया है। वहीं दोस्तों, इस टीम में रोहित शर्मा, रहमतुल्लाह Gurbaz, Suryakumar Yadav, Nicholas Pooran, Hardik Pandya, Axar Patel, Rashid Khan, Marcus Stoinis और बॉलरों में जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह और फजल फारूकी को जगह मिली है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। कौन है वे लोग जो दबाए बैठे हैं सात हजार पांच सौ इक्यासी करोड़ रुपए के 2000 के नोट? आरबीआई ने बताया एक एक अपडेट। जी हां दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा देश में सर्कुलेशन से बाहर किए गए 2000 रुपए के गुलाबी नोटों को लेकर बड़ा अपडेट दिया है। बीते साल मई में इन करेंसी नोटों को चलन से बाहर कर दिया गया था, लेकिन अब तक बाजार में मौजूद सौ फीसदी नोटों की वापसी नहीं हो सकी है। आरबीआई ने जुलाई महीने के पहले दिन यानी कि एक जुलाई को इस संबंध में डिटेल शेयर करते हुए बताया कि अभी भी देश में सात हजार करोड़ रुपए से ज्यादा मूल्य के दो हजार रुपए के नोट लोग दबाए बैठे हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर।
जज ने पूछा, राहुल गांधी विदेशी है, कहां से पता चला? लखनऊ हाईकोर्ट में याचिकाकर्ता को फटकार, कहा भाजपा कार्यकर्ता हो, इसे क्यों छुपाया? जी हां दोस्तों, लखनऊ हाईकोर्ट में राहुल गांधी की संसद सदस्यता रद्द करने के लिए दायर जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। कोर्ट ने याचिकाकर्ता से पूछा, आपको कैसे पता चला कि राहुल गांधी विदेशी नागरिक हैं? आप बीजेपी कार्यकर्ता हैं, आपने यह बात याचिका में क्यों नहीं बताई? मामले की सुनवाई जस्टिस राजन रॉय और जस्टिस ओम प्रकाश शुक्ला ने की। सोमवार को सुनवाई के बाद कोर्ट ने फैसला सुरक्षित रख लिया। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। सुनीता विलियम्स की वापसी में देरी पर इसरो चीफ बोले, स्पेस स्टेशन लंबे समय तक रहने के लिए सुरक्षित जगह है, वहां फंसना चिंता की बात नहीं। जी हां दोस्तों, इंडियन स्पेस रिसर्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि ISRO chief doctor S Somanath ने कहा है कि स्पेस स्टेशन से भारतवंशी सुनीता विलियम्स की वापसी में देरी चिंता की बात नहीं है। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन लंबे समय तक लोगों के रहने के लिए एक सुरक्षित जगह है। इसरो चीफ ने एनडीटीवी को दिए इंटरव्यू में कहा कि यह सिर्फ सुनीता विलियम्स या किसी अन्य अंतरिक्ष यात्री का मामला नहीं है। स्पेस स्टेशन में फंसना या अटक जाना कोई बड़ा मुद्दा नहीं है जिस पर चर्चा होनी चाहिए। अभी वहां नौ अंतरिक्ष यात्री हैं, उनमें से सभी फंसे हुए नहीं है। एस सोमनाथ ने कहा कि सभी अंतरिक्ष यात्री को किसी न किसी दिन वापस आना है। पूरा मामला बोइंग स्टारलाइनर नाम के एक क्रू मॉडल की टेस्टिंग, उसके स्पेस तक जाने और फिर सुरक्षित वापस लाने की क्षमता से जुड़ा है। ग्राउंड लॉन्च प्रोवाइडर्स के पास उन्हें धरती पर लाने के लिए पर्याप्त क्षमता है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। आरक्षण 50 प्रतिशत की सीमा से ज्यादा, कांग्रेस ने संसद से कर डाली मांग, भाजपा की चुप्पी पर उठाए सवाल। जी हां दोस्तों, कांग्रेस ने रविवार को कहा कि संसद को एक कानून पारित करना चाहिए ताकि 50 प्रतिशत की सीमा से अधिक आरक्षण उपलब्ध कराया जा सके। कांग्रेस के इस बयान के एक दिन पहले राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन राजग के घटक दल जनता दल यूनाइटेड जदयू ने मांग की थी कि बिहार में आरक्षण में बढ़ोतरी को संविधान की नौवीं अनुसूची में शामिल किया जाए। जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की शनिवार को यहां बैठक में पार्टी ने हाल ही में पटना हाईकोर्ट के फैसले पर चिंता व्यक्त की। हाईकोर्ट ने अनुसूचित जाति यानी कि एससी, अनुसूचित जनजाति एसटी और अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी के लिए आरक्षण को 50 प्रतिशत से बढ़ाकर पैंसठ प्रतिशत करने के बिहार सरकार के फैसले को खारिज कर दिया था। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली खबर। मथुरा में भरभरा कर गिरी पानी की टंकी, दर्दनाक हादसे में दो लोगों की मौत और कई हुए घायल। जी हां दोस्तों, मथुरा के कृष्णा विहार इलाके में रविवार को पानी की टंकी गिरने से बड़ा हादसा हुआ। पानी की टंकी भरभरा कर गिरने की वजह से दो लोगों की मौत और कई लोगों के घायल होने की खबर सामने आ रही है। यह पूरा मामला कोतवाली थाना क्षेत्र के कृष्णा विहार इलाके का है। जानकारी के अनुसार इस, इस हादसे में एक बच्ची और एक महिला की मौत हुई। टंकी गिरने से सड़क पर खड़े कई वाहन भी क्षतिग्रस्त हो गए। कई घरों में टंकी का मलबा और पानी घुस गया। हादसे में घायल लोगों को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया, जिनमें से कई लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं अगली खबर। जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने तीसवें आर्मी चीफ का चार्ज लिया। रिटायरमेंट से पहले जनरल मनोज पांडे को गार्ड ऑफ ऑनर 26 महीने पद पर रहे।
जी हाँ दोस्तों, जनरल उपेंद्र द्विवेदी ने रविवार को नए चीफ आर्मी का पद संभाल लिया। जनरल द्विवेदी तीसवें सेना प्रमुख हैं। वे इसी साल 19 फरवरी को vice chief of army staff भी बने थे। आर्मी चीफ बनने पर द्विवेदी लेफ्टिनेंट जनरल से जनरल रैंक पर प्रमोट हुए थे। भारत सरकार ने 11 जून की रात उन्हें आर्मी चीफ बनाने का ऐलान किया था। इससे पहले वे सेना के vice chief northern army commander, DG infantry और सेना में कई अन्य कमांड के प्रमुख के रूप में काम कर चुके हैं। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। केदारनाथ मंदिर के पास एवलांच, झारखंड में निर्माणाधीन पुल गिरा। राजस्थान, मध्य प्रदेश समेत नौ राज्यों में आज भारी बारिश की चेतावनी। जी हाँ दोस्तों, देश भर में जारी बारिश के बीच रविवार को उत्तराखंड में केदारनाथ मंदिर के पास एवलांच आया। मंदिर के पीछे पहाड़ी पर सुबह पांच बजे गांधी सरोवर के ऊपर बर्फ का बड़ा हिस्सा सरक गया। हालांकि इसमें जान माल का नुकसान नहीं हुआ। इससे पहले उत्तराखंड के हरिद्वार में शनिवार को गंगा नदी का जलस्तर बढ़ने से आठ गाड़ियां बह गई थी। वहीं दोस्तों, दूसरी तरफ झारखंड के गिरिडीह जिले में मानसून की पहली बारिश में ही एक निर्माणाधीन पुल गिर गया। गिरिडीह के देवरी प्रखंड में अर्गा नदी पर यह पुल 5.5 करोड़ की लागत से बनाया गया था, लेकिन शनिवार को बारिश के कारण नदी का जलस्तर बढ़ गया। रविवार को नदी की तेज धारा में पुल का गर्डर टूटकर गिर गया। वहीं दोस्तों, इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी कि आईएमडी ने आज यूपी, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। इन राज्यों में 2 जुलाई तक ऑरेंज अलर्ट है। अरुणाचल प्रदेश में रेड अलर्ट है। मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा में 30 जून से 3 जुलाई के बीच चौंसठ पॉइंट पांच से लेकर दो सौ चार पॉइंट चार एम एम बारिश होने की संभावना है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। प्राइस की ताजा रिपोर्ट। देश में मुस्लिमों की सालाना कमाई 28 प्रतिशत, हिंदुओं की 19 प्रतिशत, सिखों की सर्वाधिक सत्तावन प्रतिशत बढ़ी। जी हां दोस्तों, हिंदू मुस्लिम परिवारों के बीच आय का अंतर तेजी से कम हो रहा है। दोनों समुदायों के परिवारों में यह अंतर सात साल में सतासी प्रतिशत घटकर केवल दो सौ पचास रुपये बचा है, जो 2016 में उन्नीस सौ सत्रह रुपये प्रति मासिक था। दोस्तों आपको बता दें, गैर मुनाफे वाली संस्था People's Research on India's Consumer Economy Price के सर्वे में यह आंकड़े सामने आए हैं। देश में मुस्लिमों की सालाना कमाई 28 प्रतिशत, हिंदुओं की 19 प्रतिशत, सिखों की सर्वाधिक सत्तावन प्रतिशत बढ़ी है। इस इकोनॉमिक थिंक टैंक ने यह सैंपल सर्वे देश के एक सौ पैंसठ जिलों के उन्नीस सौ चौवालीस गांवों के दो लाख एक हजार नौ सौ परिवारों के बीच किया। मुस्लिम परिवारों की सालाना आय सात साल में दो पॉइंट तिहत्तर लाख रुपए से बढ़ से सत्ताईस पॉइंट सात प्रतिशत बढ़कर तीन पॉइंट उनचास लाख रुपए हो गई। इस दौरान हिंदुओं की आय दो पॉइंट छियानवे लाख रुपए से अठारह पॉइंट आठ प्रतिशत बढ़कर तीन पॉइंट बावन लाख रुपए हो गई है। चलिए दोस्तों, जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। जोमेटो को कर्नाटक से 9.5 करोड़ का जीएसटी नोटिस, टैक्स डिपार्टमेंट के इस आदेश के खिलाफ अपील फाइल करेगी कंपनी। जी हां दोस्तों, online food delivery platform Zomato को कर्नाटक के टैक्स डिपार्टमेंट ने 9.5 करोड़ रुपए का जीएसटी इंटरेस्ट और जुर्माने का नोटिस भेजा है। कंपनी ने इस बात की जानकारी स्टॉक एक्सचेंज फाइलिंग में भी दी। जोमेटो की फाइलिंग के अनुसार कर्नाटक टैक्स अथॉरिटी ने कंपनी को पांच पॉइंट एक करोड़ रुपए का गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी कि जीएसटी, तीन पॉइंट तिरानवे करोड़ रुपए इंटरेस्ट और पचास पचास लाख उन्नीस हजार पाँच सौ छियालीस रुपए का जुर्माना भी लगाया। कंपनी को यह नोटिस वित्त वर्ष 2019-20 के लिए मिला है। टैक्स नोटिस मिलने पर कंपनी ने कहा कि हमारा मानना है कि हमारे पास मेरिट बेसिस पर एक स्ट्रॉन्ग केस है और कंपनी उचित अथॉरिटी के सामने कर्नाटक टैक्स अथॉरिटी के आदेश के खिलाफ अपील फाइल करेगी। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। साइबर क्राइम के 50 प्रतिशत से ज्यादा अपराधी ग्रेजुएट, एमपी में 40 लाख बेरोजगार, पांच साल में 22.5 प्रतिशत बढ़े, क्या यही अपराध की बड़ी वजह है? जी हां दोस्तों, 18 जून को भोपाल की साइबर क्राइम पुलिस ने रेवाड़ी से आशीष यादव नाम के एक युवक को गिरफ्तार किया है। आशीष अपने गैंग के साथ मिलकर सस्ते आईफोन बेचने के नाम पर सौ से ज्यादा लोगों के साथ फ्रॉड कर चुका था। उसने भोपाल की एक युवती के साथ ऐसा ही फ्रॉड किया, जिसकी शिकायत के बाद पुलिस ने आशीष और उनके साथियों को गिरफ्तार किया। आशीष आशीष की गिरफ्तारी के साथ उसकी लग्जरी लाइफ का भी खुलासा हुआ। वह फॉर्च्यूनर गाड़ी का शौकीन था। उसके सोशल मीडिया अकाउंट से पता चला है कि वह प्राइवेट सिक्योरिटी गार्ड भी रखता था। कई क्रिकेटर और नेताओं के साथ उसने सोशल मीडिया पर तस्वीरें भी पोस्ट की हुई है। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। चौसठ साल के इतिहास में महाराष्ट्र को मिली पहली महिला चीफ सेक्रेटरी, कौन है? आईएएस सुजाता सैनिक। जी हां दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना, आईएएस सुजाता सैनिक को महाराष्ट्र का चीफ सेक्रेटरी नियुक्त किया गया है। राज्य के चौसठ साल के इतिहास में इस पद पर आसीन होने वाली वह पहली महिला बन गई है। उनकी नियुक्ति एकनाथ शिंदे द्वारा की गई। सुजाता सैनिक उन्नीस सौ सतासी बैच की आईएएस अधिकारी है। सुजाता से पहले उनके पति मनोज सैनिक भी राज्य के चीफ सेक्रेटरी पद पर रह चुके हैं। चीफ सेक्रेटरी के रूप में सुजाता सैनिक का कार्यकाल एक साल का होगा और वह जून 2025 में रिटायर होंगी। उन्होंने रविवार को चीफ सेक्रेटरी नितिन करीर से पदभार ग्रहण किया। चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसके बाद अगली बड़ी खबर। सिंगापुर की धर्मगुरु को साढ़े दस साल की जेल, भक्तों से तियालीस करोड़ रुपए ठगे, आदेश न मानने पर उनके दांत निकलवाए, कैंची से भी मारा। जी हां दोस्तों, सिंगापुर में चौवन साल की धर्मगुरु वू मे को साढ़े दस साल जेल की सजा हुई है। कोर्ट ने उन्हें अपने भक्तों के साथ धोखाधड़ी करने और उन्हें चोट पहुंचाने समेत पांच आरोपों में दोषी पाया। वू मे हो पर आरोप है कि वह अपने भक्तों का ब्रेन वॉश कर उन्हें बताती थी कि वह एक देवी है। अगर भक्त उनके आदेश का पालन नहीं करते थे तो वो तो वू मे हो उन्हें क्रूर सजा देती थी। वह भक्तों को उनका मल खिलाती थी और प्लास से दांत निकालने को कहती थी। वह भक्तों पर कैंची से वार भी करती थी और उन्हें इमारत की दूसरी मंजिल से कूदने को भी कहती थी।